Hello friends, welcome to Quant Study. Quant Study में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं हमारा चैप्टर ट्रेन्स, जो कि हमारी मैथ्स का एक पार्ट है, और उसका आज हम करने जा रहे हैं पार्ट थ्री।
शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए।
तो ये पहला क्वेश्चन जो आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, ये पार्ट टू के कंसेप्ट पर बेस्ड है। तो इसका मतलब है कि आपको ये क्वेश्चन खुद से सॉल्व करना है और इसका आंसर जो है कमेंट सेक्शन में पेस्ट करना है, ठीक है। सो, हमारा आज का जो कंसेप्ट है वो है concept of meeting at a point. अभी तक जो हमने पढ़ा था वो था कि पास करने का, कि एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को कितनी देर में पास कर रही है या ब्रिज को कितनी देर में पास कर रही है, मैन को कितनी देर में पास कर रही है। तो वो कंसेप्ट था पास करने का। आज का कंसेप्ट है हमारा मीटिंग का, ठीक है। इसमें क्या चीज़ होगी कि एक ट्रेन है एक स्टेशन से निकलेगी, दूसरी ट्रेन दूसरी स्टेशन से निकलेगी, वो जाके किसी एक पॉइंट पे मीट करेंगे। तो हमें बताना है कि क्वेश्चन में कुछ भी हो सकता है कि मीटिंग पॉइंट तक पहुंचने के लिए क्या डिस्टेंस था या दो स्टेशन के बीच में क्या डिस्टेंस था, वो क्वेश्चन टू क्वेश्चन वेरी करेगा। पर पासिंग वाले और मीटिंग वाले में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है कि पासिंग वाले में हम ट्रेन की लेंथ जो थे वो ऐड करते थे, मीटिंग वाले में हम ट्रेन की लेंथ ऐड नहीं करेंगे। मीटिंग वाला कंसेप्ट टोटली अलग है। सो, इसमें सबसे पहला कंसेप्ट आता है same speed leaving at same time, ठीक है। हम सपोज कर लेंगे कि दो स्टेशन है ए और बी, ठीक है। एक ट्रेन यहाँ से निकल रही है दस बजे, दूसरी ट्रेन यहाँ से निकल रही है दस बजे, ठीक है। इन दोनों के बीच डिस्टेंस है, स्टेशन के बीच डिस्टेंस है साठ किलोमीटर का, ठीक है। ऑपोजिट डायरेक्शन है, यानी इनकी रिलेटिव स्पीड होगी ऐड। एक चीज़ तो हमें ऑब्वियसली पता है कि यहाँ से जो ट्रेन निकल रही है, यहाँ से जो ट्रेन निकल रही है, वो एक मिडिल पॉइंट पे आके मीट करेगी। यहाँ का डिस्टेंस होगा तीस, यहाँ का डिस्टेंस होगा तीस। ऐसा क्यों? क्योंकि निकलने का time सेम है, स्पीड भी हमारी सेम है, तो वो एक लाइन के इस डिस्टेंस के मिडिल पॉइंट पे मीट करेंगे, ठीक है। यही चीज़ हम कंफर्म कर लेते हैं हमारे फॉर्मूला से भी। साठ है हमारे पास डिस्टेंस, रिलेटिव स्पीड हो जाएगी टेन प्लस टेन ट्वेंटी, तो time लग रहा है इनको तीन घंटे। इस पॉइंट पे पहुंचने के लिए, मीटिंग पॉइंट पे पहुंचने के लिए time लग रहा है इनको तीन घंटे का। अगर स्पीड है दस किलोमीटर पर और, यानी एक घंटे में ये ट्रेन भी दस किलोमीटर चल रही है, ये ट्रेन भी दस किलोमीटर चल रही है, तो यहाँ पर हमारा आया तीन। तीन क्या है, तीन घंटे लगेंगे उनको एक पॉइंट पे आके मिलने में। तो तीन घंटे में ये ट्रेन कितना चलेगी, तीस किलोमीटर, और तीन घंटे में ये ट्रेन कितना चलेगी, तीस किलोमीटर। तो तीस किलोमीटर इधर से आया, तीस किलोमीटर इधर से आया, ये हमारे कॉमन पॉइंट पे आके मिल गई। अब एक चीज़ देखिए, जिस भी पॉइंट पे ट्रेन मिल रही है, ट्रेन बेशक यहाँ मिल रही है, यहाँ मिल रही है, दोनों ट्रेन्स जो हैं वो तीन घंटे का ही time लेंगी अपने पॉइंट पे पहुँचने के लिए, ठीक है। यानी कि हमारे total distance divided by relative speed के फॉर्मूले से जो time आएगा वो time होगा दोनों ट्रेन्स का अपनी डेस्टिनेशन पे यानी मीटिंग पॉइंट पे पहुंचने का, ठीक है। ये सिर्फ इसी केस में नहीं, ये चारों के चारों केसेस के लिए। तो distance divided by relative speed के फॉर्मूले से जो time आएगा वो कौन सा time होगा, वो होगा time taken by both trains to reach meeting point, ठीक है। दोनों ट्रेन्स अगर हमारा time आ रहा है चार घंटे, तो यानी इधर से जो ट्रेन चली है, इधर से जो ट्रेन चली है, बेशक इस वाली ट्रेन ने स्पीड ज़्यादा होने की वजह से ज़्यादा डिस्टेंस कवर की है, पर जिस पॉइंट पे मिल रहे हैं ये, इसने भी चार घंटे का ही time लिया होगा, इसने भी चार घंटे का ही time लिया होगा। Time दोनों ट्रेन के लिए सेम रहेगा, ठीक है। दूसरा कंसेप्ट आता है for different speed leaving at same time, यानी कि ए बी दो पॉइंट है, एक ट्रेन यहाँ से पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चलेगी, दूसरी ट्रेन यहाँ से दस किलोमीटर पर आवर की स्पीड में चलेगी। ये दोनों ट्रेन दस बजे यहाँ से निकल रही हैं और आ, किसी एक पॉइंट पे बारह बजे आके मिल रही हैं। तो इसको भी यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में दो घंटे लगे, इसको भी यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के लिए दो घंटे लगे। अब देखिए पंद्रह, इसकी स्पीड ज़्यादा है, यानी कि दो घंटे में ये ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगा। कर ये भी दो घंटे में रहा है, कर ये भी दो घंटे में रहा है, पर हमारा ए जो है वो डिस्टेंस ज़्यादा कवर कर रहा है। क्यों? क्योंकि उसकी स्पीड जो है ज़्यादा है, बस, ठीक है। हमारा थर्ड कंसेप्ट आता है same speed leaving at different time, ठीक है। Same speed leaving at different time, यानी ए और बी दो स्टेशन है, स्पीड इनकी सेम है, दस किलोमीटर पर आवर अज्यूम कर लो, ठीक है, दस किलोमीटर पर आवर हमने अज्यूम कर ली, स्पीड सेम है, पर ये डिफरेंट time पे निकल रहे हैं, यानी कि ए निकल रहा है सुबह आठ बजे, बी निकल रहा है सुबह नौ बजे, ठीक है। ये एक पॉइंट पे मिल रहे हैं जहाँ पे बारह बजे मिल रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ए निकल रहा है सुबह आठ बजे, बी निकल रहा है सुबह नौ बजे, ये मिल रहे हैं एक पॉइंट पे बारह बजे। अब आप कहोगे कि मैंने कहा था कि time सेम रहेगा, ठीक है, पर इधर से इधर तक चार घंटे का time लग रहा है, इधर से इधर तक तीन घंटे का time लग रहा है। तो हम क्या करेंगे, time जानबूझ के सेम करेंगे। वो कैसे होगा, हम क्या करेंगे, देखेंगे कि जो जल्दी स्टार्ट हो रहा है वो एक घंटे तक कहाँ पहुँच रहा है, यानी आठ बजे ए स्टार्ट हो रहा है, हम नौ बजे तक का एक कॉमन पॉइंट लेंगे, नौ बजे तक ए कहाँ पहुँच रहा है, ठीक है। तो कैसे पता चलेगा ये चीज़ कि ए जो है एक घंटे में दस किलोमीटर ट्रैवल करता है, तभी उसकी स्पीड आ रही है दस किलोमीटर पर आवर, यानी आठ से लेके नौ बजे तक ए जो है दस किलोमीटर का डिस्टेंस चल लेगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक पॉइंट ले लेंगे, मान लेंगे इतना डिस्टेंस इसने चल लिया, यानी दस किलोमीटर का डिस्टेंस ए ने चल लिया। अब इस पॉइंट पे ए नौ बजे खड़ा है, इस पॉइंट पे बी नौ बजे शुरू होगा, दोनों शुरू होंगे, दोनों की सेम स्पीड है, तो वही पहला वाला कंसेप्ट यूज होगा कि same speed leaving at same time, ठीक है। यहाँ से आगे इनकी, इस पॉइंट से आ गई same speed leaving at same time, तो इस जितना भी डिस्टेंस होगा उसके मिडल पॉइंट पे ये मिल जाएंगे बारह बजे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट पे।
हमारा नेक्स्ट कंसेप्ट है different speed leaving at different time. तो ये बना लिया ए जिसकी स्पीड है 10 किलोमीटर पर आवर और 8 बजे निकल रहा है, बी जिसकी स्पीड है 15 किलोमीटर पर आवर और 9 बजे निकल रहा है, 12 बजे ये मीट करेंगे एक पॉइंट पे। तो देखिए पहले हम ए को बनाएंगे नाइन ए एम, एक घंटे में वो 10 किलोमीटर चल रहा है, तो सपोज कर लो यहाँ तक ए पहुँच गया एक घंटे में, ये 10 किलोमीटर का डिस्टेंस है। अब ए खड़ा है इस पॉइंट पे सुबह के 9 बजे, स्पीड है उसकी 10 किलोमीटर पर आवर, यहाँ से यहाँ 3 घंटे लगेंगे उसको पहुँचने में, ठीक है। नेक्स्ट चीज़, बी भी इस पॉइंट से 9 बजे शुरू होगा और बी को भी इस पॉइंट तक पहुंचने में लगेंगे 3 घंटे, क्योंकि 9 से 12 के बीच आता है 3 घंटे, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन को मैं पूरा आपको सॉल्व करके दिखाई देता हूँ। ए की स्पीड है 10 किलोमीटर पर आवर, 3 घंटे वो चलेगा, यानी ये डिस्टेंस आ जाएगा ए के लिए 30 किलोमीटर का। सिमिलरली बी की स्पीड है 15 किलोमीटर पर आवर और वो 3 घंटे चल रही है, यानी बी ने ये डिस्टेंस कवर किया है 45 किलोमीटर का। तो अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ए और बी के बीच डिस्टेंस कितना है, तो आप बता सकते हो ए और बी के बीच डिस्टेंस कितना है। ए और बी के बीच डिस्टेंस है 10, 30, 40, 40 प्लस 45 आ गया 85 किलोमीटर का। हमने खुद ही निकाली है ये सारी वैल्यूज़, क्वेश्चन में नहीं दी थी। अब अगर मैं पूछूं मीटिंग पॉइंट पर जो ट्रेन, अ, स्टेशन ए से चली थी उसने कितना डिस्टेंस कवर कर लिया, तो आप ये भी बता सकते हो कि 10 प्लस 30 40 किलोमीटर उसने डिस्टेंस कवर किया हुआ है। सिमिलरली अगर यही चीज़ मैं बी के केस में पूछ लूँ तो आप बता सकते हो कि उसने 45 किलोमीटर कवर किया है। तो यानी अगर एक बार हमारी फिगर कंप्लीट हो जाए तो हम किसी भी क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। तो आप शुरू करते हैं हमारे क्वेश्चन की सीरीज़। सो ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अब ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है, जो मैंने आपको कंसेप्ट बताया उसमें, अ, मैंने आपको बताया ना कि कुछ डिस्टेंस में डिफरेंस आ सकता है अगर स्पीड में डिफरेंस हो, तो ये क्वेश्चन उसी पर बेस्ड है। देख सकते हैं आप, सेम time और डिफरेंट स्पीड वाले कंसेप्ट पे बेस्ड, ठीक है। तो करते हैं इस क्वेश्चन को। दो ट्रेन्स जो हैं वो दिल्ली और अलीगढ़ से, अ, शुरू हुई चलना रिस्पेक्टिवली एट सेम time. तो एक जगह हमने लिख लिया डी फॉर दिल्ली, दूसरी जगह हमने लिख लिया ए फॉर अलीगढ़, ठीक है। अ, जो दिल्ली से चली उसका स्पीड थी 14 किलोमीटर पर आवर और जो अलीगढ़ से चली उसकी स्पीड थी 21 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब देखिए कि, अ, सेम time पर निकल रही हैं, एक की स्पीड कम है दूसरी की स्पीड ज़्यादा है, तो कौन सी ट्रेन ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगी, वो वाली ट्रेन जिसकी स्पीड ज़्यादा है। तो हम एक पॉइंट बना देंगे ऐसा, थोड़ा, अ, ए ने जो, जो ट्रेन ए से चली यानी अलीगढ़ से चली उसने थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा कवर किया ना, तो हम उसे ज़्यादा डिस्टेंस दे देंगे, दिल्ली वाली को थोड़ा कम डिस्टेंस दे देंगे। अब उन्होंने कहा है when they meet, यानी ये जो है ये मीटिंग पॉइंट है, it was found that one train have has travelled 70 kilometre more. तो किस ट्रेन ने ज़्यादा ट्रैवल किया होगा, ऑब्वियसली उस ट्रेन ने जो अलीगढ़ से चली, ठीक है। हम मान लेते हैं जो दिल्ली से चली उसने एक्स किलोमीटर कवर किया है और जो अलीगढ़ से चली उसने एक्स प्लस 70 किलोमीटर कवर किया हुआ, ठीक है, क्योंकि 70 किलोमीटर मोर की बात चल रही है।
अब मैंने आपको बताया कि जो time लेगी ये मीटिंग पॉइंट पर पहुंचने के लिए, जो ट्रेन दिल्ली से चल रही है और जो ट्रेन अलीगढ़ से चल रही है वो time सेम ही लेगी। तो हम time के बेस पर इन दोनों इक्वेशंस को इक्वेट कर सकते हैं। तो time क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो दिल्ली वाले केस के लिए हमारे पास डिस्टेंस है एक्स, स्पीड है 14, तो time आ जाएगा x divided by 14। Same Aligarh वाले केस के लिए डिस्टेंस है हमारे पास x प्लस सेवेंटी, time है, स्पीड है 21, तो time आ जाएगा x plus seventy divided by twenty one. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री जाएगा इधर बन जाएगा थ्री एक्स, टू जाएगा इधर बन जाएगा two x plus one forty, ये इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी वन फोर्टी। और एक्स क्या था, वो डिस्टेंस जो दिल्ली से चला गया था, यानी कि जो मीटिंग पॉइंट का डिस्टेंस था उस ट्रेन के लिए जो दिल्ली से चलना शुरू हुई थी। क्वेश्चन में पूछा distance between both station is, यानी कि 140 plus 140 plus 70 which is equals to three fifty kilometre. तो हमारा ऑप्शन डी आ गया हमारा फाइनल आंसर। ये था एक ट्रेडिशनल मेथड। अब मैं आपको एक ट्रिक वाला मेथड बताता हूँ। सो ट्रिक वाले मेथड क्या है, बेसिकली ट्रिक वाला मेथड वही मेथड है, गैप मेथड, जो आप, मैंने आपको पहले भी बताया है। हम देखेंगे गैप, डिस्टेंस का गैप आ रहा है हमारे पास 70 का। अब हमारे पास स्पीड क्या है, स्पीड है हमारे पास एक 14, एक है 21, तो स्पीड का गैप आ रहा है हमारे पास 7 का। अगेन डिस्टेंस अपॉन स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है time, तो time आ गया हमारा 10 आवर का, ठीक है। ये वही time है जो इन ट्रेन्स ने ट्रैवल किया है मीटिंग पॉइंट तक पहुंचने के लिए। तो 21 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अगर ट्रेन बी 10 किल-, 10 घंटे चलेगी तो वो 210 किलोमीटर कवर करेगी। सेम 14 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से अगर ट्रेन ए 10 घंटे चलेगी तो वो 140 किलोमीटर कवर करेगी। इन दोनों का सम कर लो, आपके पास दोनों स्टेशन के बीच का डिस्टेंस आ जाएगा which is equal to 350 kilometre, जो कि है हमारा ऑप्शन डी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब हमारी पहली लाइन कह रही है कि दो ट्रेन स्टार्ट हुई हैं, ए बी से, एक ट्रेन ए से शुरू हुई है, दूसरी ट्रेन बी से शुरू हुई है, जो कि 330 किलोमीटर अपार्ट हैं, ठीक है। नेक्स्ट लाइन कह रही है कि ये एक दूसरे की तरफ जा रही हैं, ठीक है। ट्रेन वन ट्रेवल्स टुवर्ड्स बी, यानी कि ट्रेन 1 आएगी स्टेशन ए से और ये सुबह 8 बजे शुरू हो रही है। स्पीड है इसकी 60 kilometre per hour. Train 2 obvious सी बात है कि ए की तरफ जाएगी और सुबह 9 बजे शुरू हो रही है, स्पीड है 75 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो ये वो केस आ गया जो मैंने आपको फोर्थ केस बताया, डिफरेंट स्पीड डिफरेंट time का।
सो, सबसे पहले हम ट्रेन ए को 9 बजे तक का डिस्टेंस चलाएंगे, यानी कि ट्रेन ए को हम एक घंटे तक ट्रैवल करवाएंगे। एक घंटे में वो 60 किलोमीटर कवर कर लेगी। तो हमने सपोज कर लिया कि इस पॉइंट तक उसने 60 किलोमीटर कवर कर लिया। अब इस, इस पॉइंट को हम नाम दे देते हैं सी। सी से लेके बी के बीच में कितना डिस्टेंस बचा, 270 किलोमीटर का। अब हमें इस 270 किलोमीटर पर काम करना है। अब ये दोनों सेम time के स्लॉट पे पहुंच गई हुई हैं, ठीक है। सो हम इस पे बेसिक फॉर्मूला लगा लेंगे, distance upon relative speed is equals to time का। डिस्टेंस है हमारे पास 270, रिलेटिव स्पीड आ जाएगी 60 प्लस 75 135, यानी कि इनको दो घंटे लगेंगे अपने मीटिंग पॉइंट पर पहुंचने के लिए। कोई भी एक रैंडम पॉइंट आ गया मीटिंग पॉइंट, ठीक है। इन्होंने कहा at what time do they meet, ठीक है। अब यहाँ तक नौ बजे थे, दो घंटे इनको और लग रहे हैं अपने मीटिंग पॉइंट पर पहुंचने के लिए, यानी ये ग्यारह बजे एक दूसरे से मिल रहे हैं, विच इज ऑप्शन सी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो सेम क्वेश्चन है, इन्होंने लास्ट में time के बजाय इन्होंने कह दिया हो कि what was the distance covered by train T one, यानी कि जो इस डायरेक्शन में चल रही थी। तो दो घंटे वाला जो अभी लास्ट जो हमारे क्वेश्चन का फाइनल पार्ट था, दो घंटे निकला था, वहां तक तो आपने सेम करना है। अब हमें पता है कि स्टार्टिंग में उसने 60 किलोमीटर चल लिया आठ बजे से लेकर नौ बजे तक, उसके बाद इसको दो घंटे और लगे इस पॉइंट तक पहुंचने के लिए जो कि था मीटिंग पॉइंट। तो ये वाला डिस्टेंस कितना आ गया, ये वाला डिस्टेंस आ गया 60 इंटू टू वन ट्वेंटी किलोमीटर का। ये डिस्टेंस 60 किलोमीटर, ये डिस्टेंस 120 किलोमीटर, तो टोटल आ गया 180 किलोमीटर। तो ऑप्शन ए आ गया इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Train one start from station A at six A M, ठीक है, six A M train one reaches station B at ten A M, यानी कि बी स्टेशन पे वो दस बजे पहुंच रही है, यानी टोटल इसने चार घंटे का ट्रैवल किया। ट्रेन वन ने टोटल चार घंटे का ट्रैवल किया। आगे कहा जा रहा है train two start from station B at six A M, train two यहाँ से स्टार्ट हुई six A M and reaches station A at eleven A M, यानी कि ट्रेन जो टू है उसने पाँच घंटे का time लिया अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचने के लिए। तो हम क्या करेंगे, इस पाँच को और इस चार को मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे पास आएगा एलसीएम, जिसको हम मानेंगे हमारा डिस्टेंस, ठीक है। ये सारा एजम्पशन पे होगा क्वेश्चन। तो डिस्टेंस आ गया हमारे पास five into four which is equals to twenty kilometre, हमने एज्यूम कर लिया, ठीक है। अब क्या है कि ट्रेन ए जो है चार घंटे चल रही है, तो यानी ट्रेन ए का स्पीड क्या होगी, twenty divided by four which is equals to five kilometre per hour. Similarly अब देखिए ट्रेन वन ट्रेन टू का हमारे पास time है, ट्रेन वन ले रही है फोर और ट्रेन टू ले रही है फाइव और। अगर हम इसको इन्वर्स कर देंगे हमारे पास स्पीड की रेशो आ जाएगी। डिस्टेंस है हमारे पास ट्वेंटी किलोमीटर का, हम इस स्पीड को मानेंगे रिलेटिव स्पीड, तो हमारी रिलेटिव स्पीड आ जाएगी नाइन की फाइव प्लस फोर आ जाएगी ना हमारे पास नाइन, तो हमारे पास स्पीड आ जाएगी twenty divided by nine which is equals to nine to ज़ा एटीन, ठीक है, नाइन टू ज़ा एटीन प्लस टू ट्वेंटी, ठीक है, ये ऐसे आ गई जिसको हम लिख सकते हैं two plus two by nine. ये और की बात चल रही है। शुरू कितने बजे हुए थे? शुरू हुए थे सुबह छः बजे। छः बजे में दो घंटे ऐड करोगे आपके पास आ जाएगा आठ बजे। अब टू बाय नाइन तो भाई फ्रैक्शन में है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम, मिनट में कन्वर्ट कर देंगे। थ्री ट्वेंटी ज़ा थ्री थ्री ज़ा, तो हमारे पास time आया forty by three minutes which is approximately thirteen minutes, ठीक है। तो eight A M plus thirteen minutes हमारे पास आ गया एट थर्टीन ए एम, ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, एट थर्टीन नीचे भी दिया हुआ है तो एट थर्टीन ए एम आ गया हमारे पास time जब वो एक दूसरे से मिलेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Abhinav leaves Delhi at six A M, ठीक है, अभिनव ने दिल्ली को लीव किया सिक्स ए एम, यहाँ पे आ गया Abhinav, and reaches Bangalore at ten A M, यहाँ आ गया बेंगलोर और यहाँ पहुँच रहा है वो दस घंटे, यानी चार घंटे का सफर कर रहा है अभिनव। नेक्स्ट चीज कह रहे हैं कि Praveen leaves Bangalore at eight A M and reaches Delhi at eleven thirty A M, यानी कि थ्री एंड हाफ और का जो time ले रहा है वो ले रहा है प्रवीण, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था कि ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, फोर इंटू थ्री पॉइंट फाइव, हमारा डिस्टेंस आ जाएगा फोर्टीन किलोमीटर्स का, हमने अज्यूम किया है ये। अब देखिए हमारे पास time आ रहा है फोर और थ्री पॉइंट फाइव और time का इन्वर्स कर देंगे, हमारे पास स्पीड आ जाएगी, यानी कि स्पीड होगी इस पॉइंट पर फोर यूनिट की और स्पीड होगी इस पॉइंट पर थ्री पॉइंट फाइव यूनिट की। अब देखिए सबसे पहले हमें time कॉमन करना है, ये जो सिक्स ए एम है इसको एट ए एम तक लेके आना है, यानी टू और का हमें इसको ट्रेवल करना है। थ्री पॉइंट फाइव इंटू टू आ गया हमारे पास सेवन, यानी कि फोर्टीन यूनिट्स में से एट ए एम तक अभिनव ने सेवन यूनिट ट्रेवल कर लिया, यानी बिल्कुल मिडल में आ गया। सो, अब दोनों एक सेम time पे खड़े हैं, यानी कि एट ए एम एक दूसरे की तरफ जा रहे हैं, हमारा डिस्टेंस बचा है सेवन यूनिट का। अब हम इस पे वो वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड का। तो seven divided by three point five plus four यानी कि सेवन पॉइंट फाइव, इसको पॉइंट हटाएंगे तो सेवेंटी ऊपर आ जाएगा।
यहाँ पर आ गई बात 70 डिवाइडेड बाय 75 की, यानी कि ऊपर वाली टर्म छोटी है, नीचे वाली टर्म बड़ी है, हम इसे मिनट में ही कन्वर्ट कर देंगे सीधा सीधा। तो 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, 15 फोर ज़ा सिक्सटी, फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा और फोर ज़ा, यानी कि 56 मिनट। आठ बजे के ऊपर 56 मिनट उनको और, और लग रहे हैं, यानी 8:56 ए एम पे वो एक दूसरे को मिलेंगे, जो कि हमारे ऑप्शन में अवेलेबल नहीं है। तो हमारा राइट आंसर आ गया option E, none of these. अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Two trains start from Howrah and Patna towards each other. एक जगह आ गया हावड़ा, दूसरी जगह आ गया पटना, ठीक है। After passing each other they took four और forty eight minute. Okay okay okay, ये थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन है। सपोज कर लीजिए ये इस पॉइंट पे मिले। अब जो हावड़ा से ट्रेन चली थी, यानी कि टी एच नाम दे देते हैं, उसने इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक पहुंचने के लिए लगाए फोर और फोर्टी एट मिनट। और जो पटना से ट्रेन चली थी, यानी कि टी पी, इस पॉइंट पे मिलने के बाद उसने इस डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए, लिए लगाए थ्री और ट्वेंटी मिनट, ठीक है। If one train is moving at 45 kilometre per hour, हमें नहीं पता कौन सी वाली train, what is the speed of other train, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन के लिए एक सीधी सीधी मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ क्या अप्लाई करनी होती है। ऐसे क्वेश्चन के लिए ट्रिक होती है speed one divided by speed two is equals to under root of time two divided by time one. ये कैसे याद रखना है, स्पीड आपको पता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू time होती है, तो अगर एस वन ऊपर आ रहा है तो टी वन नीचे आएगा, एस टू नीचे आ रहा है, टी टू ऊपर आएगा, और इसको हम अंडर रूट में बना देंगे, ठीक है। तो हम इसमें वैल्यूज पुट करना शुरू कर देंगे। फोर और फोर्टी एट मिनट को पहले हम और की टर्म्स में ही कन्वर्ट कर लेंगे। फोर और फोर्टी एट मिनट और में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी से डिवाइड किया, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, यानी कि four plus four by five, five four twenty four by five आ गया हमारा टी वन। नेक्स्ट थ्री और twenty minute, one by three, three three ज़ा नाइन वन, टेन बाई थ्री आ गया हमारा टी टू। जब हमने अपनी वैल्यूज पुट करी तो ये कुछ ऐसा बना। अब इसे हम सॉल्व करेंगे, टेन इंटू फाइव, ये फाइव ऊपर चला गया, divided by twenty four into three, तो टू फाइव ज़ा टेन, टू ट्वेल्व ज़ा, यानी कि अंडर रूट में आ गया हमारे पास twenty five divided by thirty six. जब हम इसको अंडर रूट से बाहर निकालेंगे, S one divided by S two बन जाएगा फाइव बाई सिक्स। तो ये आ गई हमारी स्पीड की रेशियोज। इसको मैं फिर से थोड़ा अच्छे तरीके से लिख देता हूँ। S one divided by S two आ गया हमारे पास फाइव बाई सिक्स। उन्होंने एक ट्रेन की स्पीड दी हुई है फोर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर, तो फोर्टी फाइव किसके टेबल में आता है, फोर्टी फाइव आता है फाइव के टेबल में। आपने फाइव को वैल्यू असाइन कर दी फोर्टी फाइव की, तो वन यूनिट की वैल्यू आ जाएगी फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन यूनिट। अगर सिक्स यूनिट की वैल्यू हमें निकालनी है तो nine into six fifty four kilometre per hour आपकी आ जाएगा आंसर। तो ऑप्शन ए आ जाएगा आपका फाइनल आंसर। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तो हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि a train after travelling 50 kilometres met with an accident. ये क्वेश्चन देखते ही मुझे पता चल गया, ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाया हुआ है, ठीक है। मैं इसका कंसेप्ट नहीं समझाऊंगा, मैं सीधा शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, क्योंकि कंसेप्ट आप समझ चुके हो time स्पीड डिस्टेंस चैप्टर में भी। अब आपको शॉर्ट ट्रिक पर फोकस करना है, ठीक है। कंसेप्ट एक बार जिसका आपको समझ आ गया हुआ है उसको आपको बार बार समझने की जरूरत नहीं है, आप सीधा शॉर्ट ट्रिक जितना हो सके उतना याद कर लो। तो 50 किलोमीटर चलने के बाद एक ट्रेन जो है वो उसका एक्सीडेंट हो गया, उसकी स्पीड होगी three by four. As a result it arrive thirty five minute late, thirty five minute late, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ आ गई, अगर उसका एक्सीडेंट 24 किलोमीटर आगे हुआ होता, पिछला जो मैंने आपको क्वेश्चन कराया था उसमें ये डिस्टेंस था 80 किलोमीटर, ये डिस और यहाँ से लेके यहाँ तक का, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस था 95 किलोमीटर। तो आपको 80 किलोमीटर से 95 किलोमीटर माइनस करना पड़ा ये डिस्टेंस निकालने के लिए। पर इस क्वेश्चन में उन्होंने ये सहूलियत भी दे दी, तो उन्होंने सीधा ही बता दिया कि ये वाला जो डिस्टेंस है ये 24 किलोमीटर है, ठीक है। तो 24 किलोमीटर चल के अगर इस पॉइंट पे उसका ब्रेकडाउन होता तो यहाँ पे वो सिर्फ 25 मिनट लेट होता आगे वाला डिस्टेंस कवर करने में। हमारे पास दो स्पीड आ गई हैं, ओरिजिनल है फोर एक्स, न्यू है थ्री एक्स, डिस्टेंस का गैप आ गया है ट्वेंटी फोर किलोमीटर, time का गैप आ गया हमारे पास टेन मिनट का। इसको हम कन्वर्ट कर देंगे तो वन बाई सिक्स और बन जाएगा, ठीक है। अब हम सीधा फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। Distance is equals to speed one speed two upon speed one minus speed two into time का difference. Twenty four is equals to three x four x upon x into one by six. Four three ज़ा होता है हमारे पास ट्वेल्व, टू ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू आ गई आपके पास ट्वेल्व। इन्होंने कहा है कि द स्पीड ऑफ ट्रेन, यानी ओरिजिनल की बात चल रही है, फोर एक्स की बात चल रही है, फोर्टी एट किलोमीटर पर आवर आ गया हमारा आंसर, ये किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। कैसे आया, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट किलोमीटर पर आवर आ गया हमारा आंसर। इसी के साथ हमारा जो ट्रेन्स का फाइनल पार्ट भी ख़त्म होता है, जिसके साथ साथ हमारा ट्रेन्स का पूरा चैप्टर ही ख़त्म होता है। नेक्स्ट मैं आपके लिए लेके आऊँगा बोट्स एंड स्ट्रीम चैप्टर, वो भी एक सिंगल सेशन का चैप्टर होगा क्योंकि बोट्स एंड स्ट्रीम और ज़्यादा आसान है, तो वो भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार होगा हमारे लिए। उनको सॉल्व करना भी बहुत अच्छे अच्छे और बहुत काफ़ी ईजी कंसेप्ट हैं बोट्स एंड स्ट्रीम के। तो ट्रेन मतलब time स्पीड डिस्टेंस और ट्रेन के मुकाबले सबसे ज़्यादा आसान चैप्टर बोट्स एंड स्ट्रीम ही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.